नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, शिक्षा विभाग के द्वारा, बिहार सरकार के द्वारा एक लेटर जारी किया गया है जो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, खास करके जो बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं उनके लिए। और जो भी कुछ सचिवालय अपडेट है वो भी मैं आप सभी को दूंगा, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे साथी हैं जो बार-बार फ़ोन कर रहे हैं कि आज जो है वो सचिवालय हमारी टीम की ओर से साथी गए हुए थे, तो क्या अपडेट है आप बताएं। तो उसके ऊपर में भी, ऊपर में भी चर्चा करूंगा। आप लोग बने रहिए all TET taiyari चैनल पर। आप देख सकते हैं कि बिहार सरकार शिक्षा विभाग बिहार पटना आदेश संचिका संख्या सात विविध पच्चीस दो हज़ार उन्नीस बिहार राज्य में अवस्थित प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति पंचायती राज संस्थानों एवं नगर निकाय संस्थानों के द्वारा की जाती है। इस हेतु बिहार पंचायत प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियुक्ति, प्रोन्नति, स्थानांतरण, अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2020 एवं बिहार नगर प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियुक्ति, प्रोन्नति, स्थानांतरण, अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2020 अधिसूचित है कि इस नियमावली में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के पत्रांक छिहत्तर चार दो हज़ार दस एन सी टी ई, यहाँ पर देख सकते हैं एन सी ई टी का जिक्र किया गया है, दिनांक ग्यारह दो दो हज़ार ग्यारह के साथ संलग्न मार्ग निर्देश में निहित शिक्षक के पद पर नियुक्ति हेतु अर्हता यथा शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी में उत्तीर्ण होना को समाहित किया गया है। दूसरा है कि उक्त मार्ग निर्देश के आलोक में बिहार राज्य में आयोजित प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्रमाण पत्र की वैधता अवधि सात वर्ष थी। तीसरा है कि अंकनीय है कि विभाग आदेश ज्ञापांक आठ तीन सात दिनांक दो सात दो हज़ार उन्नीस के तहत सम्यक विचार के उपरांत प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा betet 2012 के उत्तीर्णता प्रमाण पत्र की अवधि जो मई 2019 में समाप्त हो रही थी को अगले दो वर्ष के लिए विस्तारित करने का निर्णय लिया गया। चौथा है कि इस क्रम में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के पत्रांक पत्रांक एनसीटीई यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी है दिनांक नौ छः दो हज़ार इक्कीस के द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी प्रमाण पत्र की वैधता दिनांक ग्यारह दो दो हज़ार ग्यारह के प्रभाव से जो है यहाँ पर वैलिडिटी की बात की जा रही है को लाइफ टाइम कर दिया गया है। मैंने आप सभी को पहले भी बताया था। संबंधित राज्य सरकारों से शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी प्रमाण पत्र की वैधता को लाइफ टाइम कर दिया गया है। टीईटी सर्टिफिकेट से संबंधित आवश्यक कार्रवाई करने का अनुरोध किया गया।
पांचवा है आपका कि उक्त पृष्ठभूमि में सम्यक विचार के उपरांत बिहार राज्य में आयोजित प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा BETET के प्रमाण पत्र की वैधता अवधि जो जो, जो पूर्व में सात वर्ष थी को प्रथम BETET के लिए निर्गत प्रमाण पत्र की अवधि यथा मई 2012 के प्रभाव से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रभाव से करते हुए री वैलिड करते हुए यहाँ पर यहाँ पर कह रहे हैं कि रिमेन वैलिड फॉर लाइफ, यहाँ पर जो है इनको लाइफ टाइम कर दिया गया है। इस प्रकार एक बार BETET उत्तीर्ण होने पर संगत नियुक्ति नियमावली में निहित अन्य शर्तों के अधीन संबंधित अभ्यर्थी शिक्षक के पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन देने के लिए अर्हता धारित करेंगे। भविष्य में होने वाले betet के फलस्वरूप निर्गत होने वाले प्रमाण पत्र की मान्यता भी वैलिड फॉर लाइफ, मतलब लाइफ टाइम उसकी वैलिड होगी, मतलब वैधता होगी। संबंधित नियुक्ति प्राधिकार तदनुरूप अनुवर्ती कार्रवाई करेगी और इस आदेश पर समक्ष, इस आदेश पर सक्षम स्तर के अनुमोदन प्राप्त हैं। यहाँ पर देख सकते हैं उप सचिव शिक्षा विभाग, यहाँ पर यहाँ पर साइन भी देख लीजिए आप, ग्यारह छः दो हज़ार इक्कीस अरशद फिरोज जी का यहाँ पर साइन है और उसके नीचे फिर जाइए, यहाँ भी देख लीजिए। तो साथियों, इस प्रकार से मैं आप सभी को जो भी अपडेट होता है वो देता रहता हूँ। बिहार में भी अब टीईटी प्रमाण पत्र की जो वैधता है वो पूरे लाइफ टाइम कर दिया गया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं सचिवालय अपडेट की। तो सचिवालय अपडेट का वीडियो मैंने आप सभी को दिया है। शिक्षा विभाग जो है वो सकारात्मक मोड में है, लेकिन आप लोग केस को मत भूल जाइए। केस जो है वो शिक्षा विभाग यदि कह देती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि खारिज हो गया केस। पहले भी शिक्षा विभाग ने कहा था कि नए और पुराने केस से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि केस को इतना हल्के में नहीं लेना है। आप सभी सोचेंगे कि कोई मांग रहा है पैसा, अपने लिए मांग रहा है, फिर वो समय आएगा, फिर छह महीने के लिए हो सकता है रोक लगवा दे ये लोग, क्योंकि बहाली फसाओ गैंग जो है बहुत एक्टिव है। क्योंकि जब से शिक्षा विभाग के द्वारा आप सभी को पता होगा कि दिव्यांगजनों के लिए जो फॉर्म भरने का समय दिया गया है तब से ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। तो मैं ये नहीं कहना चाहता हूं आप सभी को कि आप सबकी नौकरी नहीं होगी या स्टे लग जाएगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूंगा कि आप लोग सतर्क रहिए, सावधान रहिए, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है। शिक्षा विभाग तो बहुत पहले से कह रही थी कि कोई भी केस होगा उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन शिक्षा विभाग के ऊपर में हमें नहीं जाना है, हमें अपने तरीके से कार्य करना है, सबको एकजुट रहना है। और सचिवालय अपडेट यही है कि पूरे बिहार में एक दिन ही कैंप लगेगा, उसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। और पहले से ही मैं नहीं कह रहा हूं, ये शिक्षा विभाग में जो गए थे वो नहीं कह रहे हैं, प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने कई बार ये बात बोला है कि हम पूरे बिहार में जो है वो एक दिन कैंप लगवाएंगे। कैंप मतलब काउंसलिंग के लिए, काउंसलिंग के लिए जो है वो कैंप लगवाया जाएगा, आप सभी का काउंसलिंग होगा पूरे बिहार में।
आपको पहले भी बताया हूं कि जब सबसे पहले होगा तो नगर निकाय, नगर निगम, नगर परिषद उनका होगा, उसके बाद आपका प्रखंड का होगा, उसके बाद आपका पंचायत का होगा। इसमें कोई दोहराई वाली बात ही नहीं है, एक एक करके होगा, ना कि एक साथ सभी का जो है वो काउंसलिंग हो जाएगा। तो आप लोग अपने तरीके से अभी से ही अपने आप को तैयार रखिए। जो भी सर्टिफिकेट आपने लगाया था फॉर्म भरते समय, उसका ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपके पास में होनी चाहिए। उस समय कोई ऐसा ना हो कि आपके पास में कोई प्रमाण पत्र नहीं है, आपको बाहर जाना पड़े। तो साथियों यही है कि सचिवालय में जो भी हो रहा है आप सभी के लिए सकारात्मक है, कहीं से भी कोई ऐसा परिणाम नहीं है कि आपके लिए गलत होगा, लेकिन केस को नहीं भूलना है, सभी को एक्टिव रहना है और जो भी हमारा दुश्मन है बहाली फंसाओ गैंग, उनसे लड़ना है, चाहे वो कोई भी हो। तो साथियों इस प्रकार से आप लोग बने रहिए all टीटी तैयारी चैनल पे, पल पल के अपडेट आप सभी को देता रहूंगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सर धन्यवाद साथियों।
इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद साथी।